एक बार फिर स्वागत है। लास्ट क्लास में हमने बात की थी पाइलोनेफ्राइटिस के बारे में। आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक नया टॉपिक kidney stone, जिसे रीनल कैलकुलाई या नेफ्रोलिथियासिस भी कहते हैं। आज हम इसका पार्ट फर्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम इस इसका सेकंड पार्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का topic. It is a formation of urinary calculi which are formed and located anywhere in urinary system. इसमें क्या होता है, जो स्टोन है वो कहीं भी यूरिनरी सिस्टम के अंदर प्रेजेंट हो सकती है, कहीं भी लोकेट हो सकती है। तो अगर kidney stone, जो स्टोन है वो किडनी के अंदर अगर प्रेजेंट हो तो उसे हम नेफ्रोलिथियासिस कहते हैं। अगर स्टोन का फॉर्मेशन यूरेटर्स के अंदर होता है तो उसे यूरोलिथियासिस कहते हैं। अगर स्टोन का फॉर्मेशन यूरिनरी ब्लेडर के अंदर होता है तो उसे सिस्टोलिथियासिस कहते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक नेफ्रोलिथियासिस। तो नेफ्रोलिथियासिस मीन्स क्या होता है, अभी हम हमने पढ़ा कि लोकेशन कहाँ प्रेजेंट रहेगी स्टोन की, किडनी के अंदर प्रेजेंट रहेगी। कंपोनेंट्स क्या होते हैं इसमें, कैल्शियम ऑक्सोलेट होता है। कैल्शियम ऑक्सोलेट जमा होने से स्टोन का फॉर्मेशन होता है। स्टोन फॉर्मेशन होगा तो ऑब्स्ट्रक्शन होगा, ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से स्ट्रेनिंग होने का चांस रहेगा। स्ट्रेनिंग मीन्स होता है इंजरी, इंजरी की वजह से हेमेचूरिया होने के चांस रहते हैं। कौन कौन सी डाइट है जो हमें अवॉइड करनी है, पेशेंट को नहीं देनी है, रिस्क फैक्टर कौन कौन से है। चॉकलेट है, ओकरा है, ओकरा मीन्स होता है जो लेडी फिंगर बोलते हैं, जिसको हम भिंडी बोलते हैं। स्वीट पोटैटो है, स्पिनेच है, जैसे पालक वगैरह जो यूज में नहीं लेना है, पेशेंट को डाइट में नहीं देना है। कौन कौन सी डाइट है जो पेशेंट को देनी है, एसिडिक एस डाइट हम प्रोवाइड करते हैं पेशेंट को, जिसमें plum and prune, plum means होता है जो जिसको हम आलू बुखारा बोलते हैं प्लम को। क्रेनबेरी है, क्रेनबेरी बोलते हैं हम कुरुंदा को, करौंदा जिसको बोलते हैं। Corn and cheese use patient को डाइट में प्रोवाइड करना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूरोलिथियासिस के बारे में। तो यूरोलिथियासिस अभी हमने पढ़ा था कि इसकी जो स्टोन की लोकेशन है वो कहाँ रहेगी, यूरेटर्स में रहेगी। कंपोनेंट्स इसमें क्या होता है, यूरिक एसिड क्रिस्टल्स है जो जमा होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो कौन कौन सी डाइट है जो हमें अवॉइड करनी है, बियर नहीं लेना है, ऑर्गन मीट अवॉइड करना है, यीस्ट अवॉइड करना है, सार्डिन्स एंड एनकोविस अवॉइड करना है। सार्डिन एंड एनकोविस एक फिश का टाइप है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि कौन सी डाइट है जो पेशेंट को प्रोवाइड करनी है। तो एल्कालाइन एस डाइट हमें पेशेंट को प्रोवाइड करनी होती है, जैसे मिल्क एंड फ्रूट्स है जो पेशेंट को प्रोवाइड करने हैं। कॉजेज़ और इटियोलॉजी की अगर हम बात करें तो इसका एग्जैक्ट कॉज है जो अननोन है। रिस्क फैक्टर क्या क्या हो सकते हैं, रिस्क फैक्टर हो सकता है imbalance of pH in urine, hyperthyroidism और Chronically elevated uric acid level in blood, जो यूरिक एसिड का लेवल है जो इंक्रीज होगा, एलिवेट होगा ब्लड के अंदर, तो कोज कर सकता है renal stone. Excessive intake of vitamin D, अगर विटामिन डी का ज़्यादा सेवन कर रहे हैं अगर कोई पेशेंट तो प्रोलॉन्ग्ड डिहाइड्रेशन, लंबे समय तक, लंबे समय से अगर डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम है तो रीनल स्टोन होने के चांस रहते हैं। और अगर किसी फैमिली में फैमिली की हिस्ट्री है किडनी डिजीज़ की या रीनल स्टोन की, तो उसके जनरे, न्यू जनरेशन के अंदर रीनल स्टोन होने के चांस रहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं टाइप ऑफ रीनल स्टोन की। तो पांच टाइप अपन मेनली स्टडी करेंगे। फर्स्ट है calcium oxalate, calcium phosphate, struvite stone या ट्रिपल स्टोन, और यूरिक एसिड स्टोन और सिस्टिक स्टोन। तो फर्स्ट हम बात करते हैं कैल्शियम ऑक्सोलेट स्टोन की। तो सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें कि कौन सा स्टोन मोस्ट कॉमनली देखने को मिलता है, तो कैल्शियम ऑक्सोलेट स्टोन देखने को मिलता है। इसके चांस रहते हैं eighty percent. Caused by super saturation of urine with calcium and oxalate. इसमें क्या होता है कि जो कैल्शियम एंड ऑक्सोलेट है जो यूरिन के साथ, यूरिन के अंदर सॉरी देखने को मिलते हैं, जमा हो जाते हैं। ये एल्केलाइन प्रकृति का होता है। अवॉइड फूड, कौन से फूड है जो अवॉइड करने हैं, तो पालक इसके अंदर हम अवॉइड करते हैं। कैल्शियम फॉस्फेट स्टोन के five to ten percent chance रहते हैं। Caused by super saturation of urine with calcium phosphate. इसके अंदर यूरिन के अंदर क्या देखने को मिलेगा, कैल्शियम फॉस्फेट ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलता है। ये एल्केलाइन प्रकृति का है। Avoid food in calcium, calcium है जो फूड में अवॉइड करना है, जैसे कि milk and dairy product avoid किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ट्रिपल स्टोन की। तो ट्रिपल स्टोन के अंदर तीन चीज़ें इंक्लूड होती है, इसलिए हम इसको ट्रिपल स्टोन बोलते हैं। इसमें अमोनिया, मैग्नीशियम और फॉस्फेट इंक्लूड रहता है। Caused by urea splitting bacteria, कौन कौन से बैक्टीरिया की वजह से कोज होता है ये? स्यूडोमोनास है, क्लेबिसिला और स्ट्रेप्टोकोकस। ये more common in women because of UTI, ये ज़्यादातर वुमेन्स में देखने को मिलता है क्योंकि यूटीआई की वजह से। इस ये भी एल्केलाइन प्रकृति का है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फोर्थ सिस्टिक स्टोन। ये ten to fifteen percent chance रहते हैं। किसकी वजह से कोज्ड होता है? जो सिस्टीन क्रिस्टल के फॉर्मेशन की वजह से ये कोज होता है। ये एसिडिक केमिस्ट्री का है।
प्रकृति का है। और इसमें क्या चीज़ अवॉइड करेंगे हम? मीट, मिल्क, चीज़ और एग है जो अवॉइड रहती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फिफ्थ यूरिक एसिड स्टोन की, तो फाइव टू टेन परसेंट इसके चांस रहते हैं। ये किस वजह से होता है? Caused by excessive dietary purine. जो डाइटरी प्यूरिन जो मतलब फूड होते हैं, जैसे कि मीट है, रेड वाइन है, ये सोर्स हम क्या करते हैं इसमें अवॉइड करते हैं और ये भी एसिडिक प्रकृति का होता है। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे इसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के बारे में, मैनेजमेंट देखेंगे, मेडिकल मैनेजमेंट, सर्जिकल मैनेजमेंट और नर्सिंग मैनेजमेंट।